श्री गनेशाय नमाहा नमस्कार दोस्तों ये राशीफल चंद्रा राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं चंद्रमा इस दिन आपकी कुंडली में बारवे भाव में रहेंगे जी हाँ बारवे भाव में चंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता है बारवे भाव में चंद्रमा के होने से इस दिन आपको कुछ सावधानिया बरतनी जरूरी होगी और साथ ही कुछ उपाय करने भी जरू अगर आप बिजनेस करते हैं तो आज कोई महत्वपुर्ण निर्णय ना ले तो ज्यादा अच्छा रहेगा एक गलत निर्णय लेने से भविश्य में आपको पच्छताना भी पड़ सकता है आज फिजूल के खर्चे काफी हो सकते हैं तो खर्चे पर लगाम लगाएं लापर करने के लिए समय ठीक नहीं है यात्राओं से लाप मिलने की संभावना काफी कम रहेगी यात्राय टाल दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा यात्रा के दोरान स्वास्त भी परिशान कर सकता है तो संभल कर रहना जरूरी होगा नोकरी पेशा लोगों के लिए मानसी परिशान ना दे क्योंकि आज किसी भी तरे के विवाद में पढ़ना आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा आज आप अप्गर अपने काम से काम रखते हैं खुद को काम में बिज़ी रखते हैं तो ज्यादा अच्छा रहेगा घर परिवार में भी परिशानिया रह सकती है परिवार में किसी सदस्य क्या स्वास्त बिगडने की संभावना रहेगी इस वज़े से खर्चा भी काफी हो सकता है इस दिन चोट लगने की भी संभावना है तो आपको संभल कर रहना होगा आपके वहान की स्पेड भी धीमी आज हर काम समझदारी से करे, किसी प्रकार का विवाद उत्तन ना होने दे। स्टूडन्स के लिए भी समय थोड़ा परेशानी भरा रहेगा, पढ़ाई से अलग चीजों में मन लगेगा, ध्यान भटकेगा, अपने लक्षपर केंदी करपाना आज मुश्किल हो सकता है, आज सपेच चंदन का टीका माथे पर जरूर लगाए, अपनी किताबों को साप उन पर धूल मट्टी ना बैटने दे, हलका भोजन करे और पढ़ाई के दोरान ब्रेक्स जरूर ले, दोस्तों अगर आप विदेश में जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, तो आपके लिए दिन बहुत बढ़िया रह सकता है, वहां से धन कमाना भी आपके लिए आसान रह विदेश में पढ़ाई कर रहे हैं, या विदेश में पढ़ाई के लिए जाना है, तो आपके लिए दिन अच्छा रहेगा, अगर आपका कोई विदेश में रहता है, तो उनसे भी आपकी बातचीत इस समय में बढ़ सकती है, तो विदेश से जुड़े मुद्दों पर पुरानी परिशानिया भी आपको परिशान कर सकती है, आज हलका भोजन ले, सुबह टहलने जरूर जाए, कवों को रोटी खिलाए, मंदिर जाकर भगवान का दर्शन ले, और एक रुपे का सिक्का गुल्लक में जरूर डाले, और माथे पर चंदनिया केसर का तिलक जरूर लगाए, तो कापी हट तक परिशानिया खत्म हो जाएगी, इस दिन आपके लिए पीले रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा, और तीन अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित है, कभी कभी हमारी परसनल बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है, कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा, इस वीडियो को लाइक करें, और अगर आप जून 2019 का कुम् व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्त नाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकार लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चप पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें, क्ली साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सी फूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपक के घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट होती है, और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं, उसमे आपका मन नहीं लग पाता है, इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीड़ों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है, इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है, दोस्तों एक और खास बात है, हमारे घर में मकडी का अगर जाला है, तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है, जी हाँ वो अशुब माना जाता है, घर में मकडी का जाला होना अशुब है, इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है, क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, हर एक चीज हमा जीवन में खुशिया ला सकते है, तरक्की ला सकते है, धन ला सकते है, मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद